हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर डेली व्लॉक्स आज हम बनाने वाले हैं सीरी पाए सीरी पाए बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बैल आइकन को टैप कर दीजिए तो सबसे पहले मैंने एक कोकर में दो बड़े चमश तेल डाल दिया है तेल को गर्म होने देंगे और इसमें खड़ा गरम मसाला आट कर देंगे बड़ी लाइची, डाल चीनी, काली मिर्च, चावित्री और क्रश करा हुआ प्यास डाल देंगे दो बड़े साइस का और इसे चला लेंगे इसको हलका भूरा रंग आने तक प्राय करेंगे और अच्छे से चलाते रहेंगे और अगर आप चाहो तो इसका प्यास का प्यूरी भी ले सकते हो अब इसमें लसून दस से बारा अद्रक एक इंच दूसे तीन हरी मिर्ची क्रश करी भी एड़ कर देंगे और डार्क ब्राउन कलर आने तक प्राय करेंगे चलाते रहेंगे इनको अच्छे से और आप चाहो तो लसून अद्रक हरी मिर्च का पेस्ट भी ले सकते हो यह हमारा डार्क ब्राउन कलर आ चुका है अब इसमें सुखे मसाले एड़ कर देंगे तीन चमश कश्मीरी लालमेश पाउडर दू चमश धनिया पाउडर आदा चमश हल्दी पाउडर और एक चमश गरम मसाला पाउडर एड़ कर दिया है मैंने और इनको अच्छे स्चला लेंगे मसालो की कच्छी स्मेल ना आए मीडियम फ्लेम करके अब इसमें पानी आइड़ कर देंगे और मसालो को पकने देंगे अच्छे से मसाला हमारा पकने लग गया है अब इसमें दो टमाटर एड़ कर देंगे वारिक कटा हुआ और मसाले को अच्छे से पकने देंगे जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए मसाला हमारा पक चुका है देर किलो मैंने सीरी पाई लिए है सीरी पाई को अब मसाले में एड़ कर देंगे वाश करके अच्छे से सीरी पाई को और मसाले में दस मिनिट तक अच्छे से चला लिगे मिक्स कर देंगे मसाले में सीरी पाई को और चलाते रहेंगे 10 मिनेट तक अब इसमें 2 गलास पानी आइट कर देंगे नमक टेस्ट अकॉर्डिंग डाल कर और 10 से 12 सीटी आने तक वेट करेंगे और यह हमारे सीरी पाय तयार है ठंड के मौसम में बहुत ही टेस्ट लगती है और बहुत हेल्दी होती ही सीरी पाय की सबजी और अगर आप चाहो तो इसको नान के साथ मक्य की रोटी के साथ बाटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है सर्दी का मौसा में अभी पहुत टेस्ट लगती है यह सबजी और अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेर करो, कमेंड करो और बेल आइकन को टैप करना ना भूलो